आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही ब्यूटीफुल नेक design के साथ और sleeves design के साथ इस gown की कटिंग और stitching शेयर करूँगी। इसे बनाने के लिए हमें फोर मीटर बड़े अर्ज के फैब्रिक की ज़रूरत है। फैब्रिक का अर्ज अगर बड़ा रहेगा तो नीचे घेर में ज्वाइंट नहीं आएगा और फैब्रिक भी हमें कम लगेगा। इसके नीचे हम कॉटन की सिंपल तीन से साढ़े तीन मीटर लाइनिंग लगाएँगे। इसे मैं बस्ट फोर्टी इंच और वेस्ट थर्टी टू के अकॉर्डिंग बनाऊँगी और जो टॉप पार्ट की लेंथ है वो मैं सिक्सटीन इंच लूँगी। घेर की लेंथ आप अपनी हाइट के अकॉर्डिंग ले सकते हो। मैंने 45 तैयार लेंथ ली है घेर की। नेक और sleeves design के लिए हम ये दो लेस यूज़ करेंगे। एक लेस के हम फ्लावर्स कट करके लगाएँगे। तो अब हम कटिंग शुरू करते हैं। तो फोर मीटर फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। इसका जो अर्ज है घेर वो आप देख सकते हो, लगभग फुल इंची टेप ही आ रहा है, मतलब ये 56 इंच है। इतना ही घेर आपको लेना है, नहीं तो नीचे की साइड ज्वाइंट आ सकता है।
तो ओपन साइड की तरफ से हम कमर के लिए मार्क लगाएंगे। तो यहाँ पे हम कमर के लिए मार्किंग कर लेते हैं।
वेस्ट 32 इंच है। फैब्रिक को हमने डबल फोल्ड किया है तो वेस्ट हम 16 इंच लेंगे। 16 इंच में हम एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करेंगे सिलाई के लिए, तो वेस्ट हम 17 इंच लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इंची टेप रखा है, वहाँ पे 17 इंच आ रहा है। अब ऊपर से हम देख लेते हैं कि दोनों साइड इक्वल हैं, क्योंकि ऊपर से दोनों साइड इक्वल होना चाहिए। ऊपर से 11 एंड हाफ इंच आ रहा है, तो दोनों साइड हम 11 एंड हाफ इंच पे मार्क लगा के फिर दोबारा चेक कर लेते हैं। ऊपर कॉर्नर में इंची टेप रखते हुए हम 11 एंड हाफ पे मार्क लगाते जाएंगे। मार्क लगाने के बाद एक बार दोबारा हम वेस्ट को फिर चेक कर लेते हैं, क्योंकि राउंड में मार्क लगाने के बाद जो वेस्ट है वो एक इंच तक बढ़ जाती है। तो उसे कम करने के लिए हम इस मार्क को थोड़ा सा ऊपर ले लेंगे। ऊपर जो हमने मार्क लगाया है उसी मार्क के ऊपर ही हम कटिंग करेंगे। वेस्ट के बाद अब हम जो लेंथ है घेर की उसके लिए मार्क लगाएंगे। जो घेर की लेंथ है, तैयार लेंथ, वो 45 इंच है। उसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करेंगे ऊपर और नीचे की सिलाई के लिए।
तो 46
सिक्स इंच पे हम मार्क लगाते जाएंगे। तो जो हमने वेस्ट के लिए राउंड में मार्क लगाया था उसी से हम 46 इंच पे मार्क लगाते जाएंगे। यही मार्क आप बिल्कुल ऊपर कॉर्नर में इंची टेप रखते हुए भी लगा सकते हो।
तो इंची टेप को पूरा राउंड में घुमाते हुए मैंने ये राउंड में मार्क लगा दिया है। अब इसी मार्क के ऊपर हम कटिंग करेंगे और ऊपर से भी हम इस मार्क पे कटिंग करेंगे।
तो कटिंग के बाद हम इस कॉर्नर से बॉडी की कटिंग करेंगे, टॉप पार्ट की।
टॉप पार्ट की कटिंग के लिए हमें जो लेंथ है वो 15 इंच चाहिए तैयार लेंथ। तो कटिंग मैंने एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए की है तो लेंथ मैंने टोटल 16 इंच ली है। फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके रखा है। जो फैब्रिक की विथ है वो बस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग लेते हैं। तो बस्ट टेन इंच है तो उसमें मैंने दो इंच और एक्स्ट्रा ऐड किए हैं। शोल्डर के लिए हम सेवन इंच पे सीधा मार्क लगाएँगे और जो आर्म होल है वो भी हम सेवन इंच लेंगे और मार्क को थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे। बस्ट के लिए हम फोर्टी इंच को फोर से डिवाइड करेंगे तो टेन इंच पे हम मार्क लगाएँगे। इसी मार्क से हम आर्म होल को शेप भी दे देते हैं। वेस्ट के लिए हम नाइन इंच पे मार्क लगाएँगे। वैसे वेस्ट एट इंच है। एक इंच एक्स्ट्रा मैंने प्लेस डालने के लिए लिया है। अब इन दोनों मार्क को हम शेप देते हुए मिला देंगे। प्लेट्स डालने के लिए मैंने फोर इंच से थोड़ा सा कम लिया है और मार्क लगा दिया है। ऊपर से हम थर्टीन इंच पे मार्क लगाएँगे। दोनों साइड से हम हाफ़ इंच बढ़ाते हुए सिलाई लगाएँगे। अब मार्क के साथ साथ हम कटिंग कर लेते हैं। तो अभी हम कट भी लगा लेते हैं जिससे हमें सिलाई लगाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। मार्क को हम पीछे की साइड भी ले लेते हैं, जिससे कि हमें बार बार फ्रंट और बैक साइड मार्क लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अब मैंने कॉटन की लाइनिंग ली है, इसको मैंने फोर फोल्ड कर दिया है। इसके ऊपर हम टॉप पार्ट को रख कर सेम वैसी ही कटिंग करेंगे। अब घेर के नीचे अटैच करने के लिए हम लाइनिंग की कटिंग कर लेते हैं। फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। जो मेन घेर है उसकी मैंने कटिंग 46 इंच पे की थी। तो इसकी लेंथ जो है वो हम एक दो इंच कम रखेंगे। तो इसकी कटिंग मैं 45 इंच पे करूँगी। इस फैब्रिक का जो अर्ज है घेर, वो बहुत कम है, सिर्फ 32 इंच है। तो इसे बढ़ाने के लिए इसकी कटिंग जो है वो हम कुछ इस तरीके से करेंगे। एक साइड से हम 10 इंच पे मार्क लगाएँगे। इसकी अपोजिट साइड में भी हम 10 इंच पे मार्क लगाएँगे और दोनों मार्क को हम तिरछा मिला देंगे। इसी मार्क के ऊपर अब हम कटिंग करेंगे। फैब्रिक को अब हम घुमाते हुए इस तरीके से रखेंगे कि जो घेर है वो बढ़ जाएगा।
किनारे वाली साइड से हम किनारे वाली साइड अटैच करेंगे, मतलब जो सीधी साइड रहेंगी दोनों साइड की उसे हम अटैच करेंगे और जो साइड में जो कॉर्नर निकले हुए दिख रहे हैं उससे अभी हम कटिंग करके राउंड शेप देंगे। तो इसे शेप देने के लिए अब हम फोर फोल्ड कर लेते हैं। इसे हम ढाई से तीन इंच की राउंड शेप देंगे। अब मैं इसे खोल के दिखाती हूँ। इसका जो घेर है बिल्कुल राउंड शेप में आ गया है। तो इसी के साथ कटिंग कंप्लीट हो गई है। तो अब हम stitching शुरू करते हैं। तो टॉप पार्ट की मैंने फ्रंट साइड ली है। पहले हम इसका नेक तैयार करेंगे। इतने पार्ट पे हम इसके फ्यूजिंग पेपर पेस्ट करेंगे। तो मैंने फ्यूजिंग पेपर की कटिंग कर ली है। इसे हम प्रेस की हेल्प से चिपकाएंगे। इसे लगाने से डिज़ाइन में फिनिशिंग अच्छी आती है। तो इसे अभी मैंने एक्स्ट्रा ही लगाया। डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा पेपर होगा ये फ्यूजिंग पेपर, उसे हम निकाल भी सकते हैं। फ्यूजिंग पेपर को मैंने पेस्ट कर लिया है। अब इसे हम डबल फोल्ड करके नेक के लिए मार्क लगा लेते हैं। नेक विथ के लिए मैंने टू एंड हाफ पे मार्क लगा दिया है। जो लेंथ है उसके लिए मैंने फाइव एंड हाफ इंच पे मार्क लगा दिया है। ऊपर से हाफ इंच मैंने सिलाई के लिए छोड़ा है। नीचे से नेक को हम वी शेप देने के लिए तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब मार्क के साथ साथ हम कटिंग कर लेते हैं और इसके साथ हम जो आर्म होल है उसको भी शेप दे देते हैं। डिज़ाइन तैयार करने से पहले हम जो नेक का सेंटर है उसको अच्छे से मार्क कर लेते हैं। सीधी साइड की तरफ हम लाइनिंग को अच्छे से सेट करेंगे। इसे हम अच्छे से पिन अप करेंगे। उसके बाद नेक को सिलाई लगाने के बाद अस्तर को हम पीछे की साइड पलटा देंगे। नेक पे सिलाई मैंने लगा दी है। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी हम कटिंग कर लेते हैं। कट लगाने के बाद अब अस्तर को हम पीछे की साइड पलटा देते हैं। कॉर्नर को हम अच्छे से निकालेंगे और उसके बाद नेक को हम प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद लाइनिंग को भी मैंने अटैच कर लिया है। अब जो एक्स्ट्रा लाइनिंग नज़र आ रही है उसकी हम कटिंग कर लेते हैं। नेक पे लगाने के लिए मैंने ये लेस ली है। इसके साथ मैंने ये लेस ली है। इसके कुछ फ्लावर्स मैंने कट कर लिए हैं। लेस को मैं कुछ इस तरीके से लगाऊंगी। कॉर्नर को हम अच्छे से सेट करेंगे। कॉर्नर को सेट करने के लिए मैं पिन लगा देती हूँ यहाँ से, तो आपको इजी डिज़ाइन समझ में आ जाएगा। अब जो दोनों साइड हम एक एक फ्लावर्स अटैच करेंगे।
इसे लगाने के बाद नीचे की साइड भी हम इसी तरीके से लगाएँगे और जो दोनों में गैप रहेगा वो एक इंच रहेगा। तो आप पहले मार्क भी लगा सकते हो। तो दोबारा हमने फिर से लेस लगा ली है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसे किस पैटर्न में लगाना चाहते हो। इस पैटर्न में लगाना चाहते हो तो ऐसे भी लगा सकते हो। अगर बिल्कुल सीधा सीधा रखना चाहते हो तो उसे सीधा भी लगा सकते हो।
अब दोबारा इस लाइन को हम और बढ़ाते हुए लगाएंगे। बीच में अगर फ्लावर्स कम पड़ते हैं तो हम इस तरीके से लेस से फ्लावर्स कट करते जाएंगे। जिस design को मैंने नेक पे बनाया है उसी design को आप और अलग-अलग तरीक़ों से भी बना सकते हो, उसमें थोड़ा सा चेंज करके। आप इस design को इस तरीके से भी बना सकते हो। और design बनाकर देखने के बाद हम फिर इस तरीके से लेस अटैच करते जाएंगे। इसी design को आप थोड़ा छोटा भी बना सकते हो। अगर आप थोड़ा सिंपल design चाहते हो तो इसे बिल्कुल सीधा भी बना सकते हो। नीचे से इसे राउंड शेप देते हुए भी आप इसे बना सकते हो। सभी तरीके से design बनाने के बाद अब मैंने जो design सोचा है मैं उस तरीके से बनाऊंगी। तो अब मैं लेस को और बढ़ाते हुए लगाऊंगी। यही प्रोसेस हमें बार-बार रिपीट करते जाना है जब तक ये design नीचे तक कंप्लीट नहीं हो जाता। design दोनों साइड से एक जैसा तैयार होना चाहिए, इसलिए हम बीच-बीच में इंची टेप से चेक करते जाएंगे।
नीचे से जो गैप है, जैसे यहाँ से एट इंच है तो यहाँ से भी एट इंच होना चाहिए, तो आप ये चेक।
design को जितना हमें बढ़ाना था उतना बढ़ा लिया है, मतलब कि जितना ब्रॉड हमें design चाहिए था उतना ये ब्रॉड है। अब design को हम धीरे-धीरे कम करते हुए नीचे तक लाएंगे। नीचे की साइड अब हम लेस नहीं लगा पाएंगे तो हम सिर्फ फ्लावर्स ही नीचे अटैच कर लेते हैं। नेक design लगभग तैयार है, बस इसे हमें सेंटर से फिल करना है। सेंटर में भी हम नेक को कई तरीक़ों से फिल कर सकते हैं। इन्हें हम यहाँ भी लगा सकते हैं और दूसरी साइड भी लगा सकते हैं।
अभी हमने एक लेस को छोड़ते हुए ये फ्लावर्स लगाए हैं। आप चाहो तो इन्हें पूरी लेस पे लगाते हुए नेक को और हैवी लुक दे सकते हो, पर मुझे ज़्यादा हैवी डिज़ाइन नहीं करना तो मैं इसे इसी तरीके से लगाऊंगी।
फ्रंट नेक तैयार करने के बाद ये प्लेट्स भी मैंने डाल दी हैं। इसे मैंने थोड़ा सा गैप देते हुए डाला है फ्रंट साइड, क्योंकि यहाँ पे ये फ्लावर्स बीच में आ रहे थे। और जो बैक नेक है उसे भी मैंने सिंपल नेक के साथ तैयार कर लिया है। अब इन दोनों के हम शोल्डर अटैच करेंगे।
शोल्डर अटैच करने के बाद अब हम sleeves रेडी कर लेते हैं। सिंपल sleeves की कटिंग मैंने कर ली है। जो लेंथ है वो मैंने 18 इंच ली है और जो sleeves का बॉटम है वो मैंने 7 इंच लिया है। sleeves को हम डिज़ाइन बनाने के लिए सेंटर से मार्क कर लेते हैं। 8 इंच तक हम लेस लगाएंगे तो 8 इंच पे मार्क लगा लेते हैं। यहाँ पे हम लेस रखेंगे और उसके ऊपर फ्लावर्स लगाकर कुछ इस तरीके से अटैच करेंगे। अब एक इंच का गैप देते हुए हम दोबारा लेस लगाएंगे तो एक इंच पे हम दोनों साइड मार्क लगा लेते हैं। दोनों साइड हम इस तरीके से लेस लगाएंगे और ऊपर एक एक फ्लावर लगाते जाएंगे। यही प्रोसेस हम अब रिपीट करते जाएंगे और जो लेस है उसको भी हम छोटा करते जाएंगे। दोनों sleeves को मैंने इसी तरीके से तैयार कर लिया है। अब दोनों sleeves को फोल्ड करते हुए हम जो फ्रंट साइड काट डालते हैं वो डालेंगे। शेप डालने के बाद अब हम sleeves जो है वो टॉप पार्ट के साथ अटैच करेंगे। टॉप पार्ट को हमने रेडी कर लिया है। अब जो नीचे का घेर है उसे हम रेडी करेंगे। लाइनिंग को मैंने सेंटर से सिलाई लगाते हुए अटैच कर लिया है। अब लाइनिंग को मैंने अच्छे से सेट कर लिया है। जो सीधी साइड है वो ऊपर की तरफ है। इसके ऊपर हम घेर की एक साइड रखेंगे। दोनों को कमर से सिलाई लगाते हुए हम इसे एक कर लेते हैं तो अस्तर भी इसके साथ अटैच हो जाएगा। अब इसे हम फोल्ड करके सेंटर से कट लगा लेते हैं। पहले हम फ्रंट पार्ट तैयार करेंगे तो सेंटर से सेंटर मिलाते हुए हम इसे अटैच कर लेते हैं।
बैक साइड को भी मैंने इसी तरीके से अटैच कर लिया है। अब सिर्फ हमें फिटिंग की सिलाई लगाना है। स्लीव्स को सिलाई लगाते हुए मैं यहाँ तक सिलाई लगाऊंगी और नीचे जो घेर है और लाइनिंग है उसे हम अलग-अलग अटैच करेंगे। तो फिटिंग की सिलाई को मैंने लगा दिया है। अब लाइनिंग को हटा के हम जो मेन फैब्रिक है उसे हम पहले सिलाई लगाएंगे और उसके बाद हम लाइनिंग को सिलाई लगाएंगे नीचे तक। दोनों साइड फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद कुर्ते को मैंने सीधा कर लिया है। अब सिर्फ हमें नीचे का घेर कंप्लीट करना है। लाइनिंग को हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और जो घेर है उस पर मैं पीको करूँगी। और जो नेक है वो अभी भी मुझे थोड़ा कंप्लीट नहीं लग रहा, तो उसे हम अभी कंप्लीट करेंगे। फ्लावर्स लगाने के बाद अब इसकी जो प्रॉपर शेप है वो निकल कर आई है। इसे बिना फ्लावर्स के देख सकते हो और फ्लावर्स के साथ इसकी लुक में कितना डिफरेंस आया है। तो इसी के साथ जो पूरा कुर्ता मैंने कंप्लीट कर लिया है। नीचे घेर पे मैंने पीको भी कर दी है। तो फाइनल लुक कुर्ते का आप देख सकते हो।